हेलो फ्रेंड्स एक और वीडियो वोकेप्स के मामले में जैसा कि आप जोग जानते हो कि मैं कई तरीके से वोकेप्स बताता हूँ ताकि आप लोगों को है ना इंट्रेस्ट बना रहे और कोई भी चीज़ जो अगर इंट्रेस्ट लेके करोगे तो कटिन से कटिन चीज बहुत ही सरलता से हैं अराम से आप उसको क्यारी कर सकते हैं तो अगला यह वीडियो भी मैं आपको लेके आया हूं वोकेप्स के मामले में और इसमें मैंने हैडिंग यू डाली है आपकी वाड़ पावर ठीक है लेक आपको दो वीडियो देदें तो वो मेरे लेक चलना वन था वन पॉइंट टू है ना आगे बढ़ गया है वो ठीक है तो इसी तरीके से यह अलग तरीका है मेरे पास वैड़ पावर के दाम से जिसे आप हिंदी में सब्सक्राइब कह सकते हो इसमें मैं क्या करता हूं कि मैं आसानी से याद की जा सके हैं इसने हिए चिए गारी कर तो इस तरीके से आप अगर आपके पेपर में आता है आपके ना एक्जाम में तो आप जमार्ट क्लिक्ट कर जाएगा कि यह हमने कौन से में पढ़ी है एक ठीक है तो यह सारे वर्ड मैं आप लोगों को एक्री के सेंस के लिए यूज करवाया हूं सिनोनिम से यह सब के सब अब देखो इनको याद करने तरीका तो देखें पहला वर्ड मैंने तो लिया हुआ है वह एक्रोबेशन अप्रोबेशन अप्रोबेशन और फॉर्थ वर्ड एक और उसका पांच्वा वर्ड है बैंक बीएंट अब यहीं से ज्यान सुनना कि मैंने कुछ एरो बनाएं एरो बनाने से यह थोड़ा द्यान रखेंगा कि देखें उपर की चार वर्ड मैंने लिये हैं वह एस स्टार्टिंग तो पहला एक्रोबेशन दूसरा है एसे असेंट तीसरा एसे अक्सीड फिर चौता है एसे एकॉड ठीक एक वाद बी लिया तो बी मतला बी से मेरी वर्ड लिया हुआ यह के जाना होता है और समर्पित सो जाना होता है तो आप यह वर्ड भी इसी कई से लोनिम से प्लोज मिनिम बताएं जोंगने के जुकने के ऐंगए के लिए यह चारो वर्ड आपके किस से स्टार्ड है चारो की चारो सी से स्टार्ड है तो आप इनको फिर याद रखना है कि सी से पहरा वर्ड कॉंसोनेंस दूसरा वर्ड कॉंसेंट तीसरा वर्ड कंसीड और चोधा वर्ड कॉंकर और चार्यों का मींस सहमती होती है है तो बड़ी आसां ही साफ फिक याद कर सकते हैं कि याद करोता हो जो इंट्वसे से कुश्राई में वड बना देते हैं है तो दिखिए जैसे मैंने अगर कहा एसे एप्रोबेचर उनना तो सी से कॉंसोनेंज फिर एसे और से से और से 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 कॉंसेंट क्यों मिला रहा हूं कि तो सी से कंसीड तो दीखिए लाश्क में यह भी सफिक्स थे एकॉर्ड और सी प्रेकॉर्ण तो मेरे खाल से इसी तरीक बहुत असान होगे याद करने का एकॉर्ड वर्ड आप एकॉर्ड वर्ड सुनें करता है के वहीं कोई कोई और नहीं वॉक्त नहीं है तो यह सब आप कहना क्या होगा है इसके बाद बाद करें तो कोई मैटर को लिखने कि आप उसमें लिखे हुए मैंटर से क्या हो सहमती हो तो आप कंफर्म कि यह इसकी क्लोज मीनिंग बता रहां कि कंफर्म करना क्या कहलाता है एंडोर्स करा तो यह इस हुए उसका एप से नहीं है जी से नहीं है अचा हर्मोनी का में अगर मीज की बात वो सुरले ताल के सेंस ले भी रीज़ करते हैं और सुरले ताल अगर एक ही होगा तब ही वो एक म्यूजिक बन पाएगा तो उसी से हार्मोनी याद रखना और इसी का जश्ट सिम्वनी सिंफ तो की फॉन और फॉन मैंने आपको पहले विसायद बताया हो मैंने कुछ वीडियों में होगा कि फॉन किसी भी स्पहली में आ जाए जो उसका सांड से होता है तो सिंफनी और हर्मनी दोनों ही सुरले ताल के सेंस करें यूज़ करते हैं एक और बात बताऊं सिंफनी को मतलब सहमती देजी तो यह एक से नहीं है फिर सी यू से आपका पहला मतलब सहमती होती है यूनिसन मतलब सहमती होती है यूनिटी मतलब एक मतलब होता है तो यह सब भी सिंफनी तो यू से तीन वर्ड है अननिमस मतलब सहमती होता है सबसे पहले चार वर्ड नहीं पहला बड़ा एंप्रोबेशन फिर दूसरा लगे हाथ तो सी प्यालो एसे असेंट उदर सी से कॉंसेंट इदर एसे अक्सीड उदर सी से कंजीड उदर एसे एक उदर सी से कॉंसी वाला भी आतों गया और सी से बहुत बड़ी वोकल छूट गई वह है उसके लागे बढ़ते हैं इसे एक बढर पताया के सेंट असके लिया यह से उनिम और तीस्वारत बीलकिल यूनिटी यह भी सहमती तो इस वेड़ पावर से आप हैना तरीके से आप याद कर सकते हों और इस वीडियो को भी आप हैना धंग से आना रूप पुठाइए एंजॉय करिए खुश रही है दूसरों की हैल्प करते रही है गुड़ बाइ